Hello student, welcome to my new video. आज मैं आपको कक्षा आठवीं हिंदी प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट 2020-21 सॉल्व करवाने वाली हूँ। तो पहला प्रश्न है खंड आ का, हमें बहुविकल्पीय प्रश्न दिए हैं। तो पहला क्वेश्चन है, खिड़कों से शरीर का कोई अंग बाहर क्यों नहीं निकालना चाहिए? तो हमें इसलिए नहीं निकालना चाहिए क्योंकि अंगों को चोट लग सकती है। सेकंड क्वेश्चन है, किसमें चादर का शुद्ध बहुवचन शब्द प्रयोग किया गया है? तो इसका आंसर है, मोहन बाजार से चादरें खरीद कर लाया। प्रश्न नंबर तीसरा है, छात्र किसके साथ यात्रा पर जा रहे हैं? तो इसका आंसर है अपने शिक्षकों के साथ। प्रश्न नंबर चौथा है, यात्रा में ले जाने वाले सामान की कौन सी सूची सही है? तो इसका आंसर जाएगा चादर, कपड़े, पानी की बोतल। निर्देश हमें दिया है यहाँ पे बच्चों, पोस्टर देखकर प्रश्नों के उत्तर में सही विकल्प पर गोला लगाइए। विश्व पर्यावरण के बारे में हमें ये पोस्टर दिया गया है। तो पांचवा क्वेश्चन है, प्रकृति से जितना हम लेंगे उसका दुगुना हम वापस भी करेंगे, क्योंकि इससे प्रकृति समर्थ और दुनिया जीने योग्य बनेगी। प्रश्न नंबर छठवां है, विश्व पर्यावरण दिवस मनाने का कारण है। तो इसका आंसर आ जाएगा प्रकृति संरक्षण के प्रति जागरूकता। प्रश्न नंबर सातवां है, पोस्टर में दिया गया चित्र किस बात का प्रतीक है? तो इसका आंसर जाएगा प्रकृति बचाने का। प्रश्न नंबर आठवां है, विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं। तो इसका आंसर जाएगा पूरे विश्व में। हमारे बहुविकल्पीय प्रश्न खत्म हो गए बच्चों। अब यहाँ पे लघुत्तरीय प्रश्न दिए हैं हमें प्रश्न नंबर नौवा से तेरहवें तक। तो हमें निर्देश दिया गया है कि नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है। तो प्रश्न नंबर नौवा है, यहाँ पे थोड़ा छोटा छोटा है इसलिए बच्चों मैं आपको पढ़ के बता देती हूँ। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे, मोती मानुष चुन। उपर्युक्त पंक्तियों में पानी शब्द मोती और मानुष के लिए किस अर्थ में प्रयुक्त किया गया है? तो मोती के लिए पानी का मतलब है चमक दमक, मनुष्य के लिए मनुष्य, मनुष्य का पड़की उसकी रचत। प्रश्न नंबर दसवां है, जो हमें प्रश्न नंबर नौवां दिया है उसकी पंक्तियाँ किस छंद की है और छंद का नाम और उसकी विशेषताएं लिखिए। तो इसका आंसर आ जाएगा, यह पंक्तियाँ दोहा हुंदू की है। दोहा असम मात्रिक छंद है। ये दो पंक्तियों का होता है, इसमें चार चरण माने जाते हैं। विषम चरण में प्रथम और तृतीय में तेरह तेरह मात्राएं और सम चरण में द्वितीय और चतुर्थ में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती है। प्रश्न नंबर ग्यारहवा है, पत्र कितने प्रकार के होते हैं? समधियों को लिखे गए लिखे पत्र किस प्रकार में है? तो पत्र दो प्रकार के होते हैं, पहला होता है औपचारिक और एक होता है अनौपचारिक पत्र। समधियों को लिखे जाने वाला पत्र अनौपचारिक पत्र कहलाता है।
जिस पत्र में हम अपने रिश्तेदारों को लिखते हैं उस पत्र को कहते हैं हम अनौपचारिक पत्र। और जिस पत्र हम जैसे किसी जिला के अध्यक्ष, नगर निगम, इन सबको लिखते हैं वो कहलाते हैं औपचारिक पत्र। प्रश्न नंबर बारहवां है, वे मन ही मन बड़े देव को मनाने लगी, बड़े देव मेरे बाबा को बचा ले सेना, उसका प्यास के मारे बुरा हाल है, पानी नहीं तो मर जाएंगे। उपयुक्त अनुच्छेद में उचित स्थान पर उचित विराम चिन्ह लगाकर पुनः नीचे लिखना है। तो हमें इस जो प्रश्न दिया उसमें विराम चिन्ह कहीं भी नहीं लगे, तो इसका आंसर जो होगा हम उसे हमें विराम चिन्ह लगाना है। तो यहाँ पे बहू मन ही मन बड़े देव को मनाने लगी है, यहाँ पे पूर्ण विराम लगेगा। बड़े दू, यहाँ अल्प विराम, मेरे बाबा को बचा लेना, यहाँ पे भी अल्प विराम। उनका प्यास के मारे बुरा हाल है, यहाँ पे लग जाएगा पूर्ण विराम। पानी नहीं मिला कोमा, तो वो मर जाएंगे, यहाँ पे भी पूर्ण विराम। प्रश्न नंबर तेरहवा है, डॉक्टर अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन क्यों कहा जाता है? जो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम है उनको मिसाइल मैन क्यों कहा जाता है? तो इसका आंसर आएगा डॉक्टर अब्दुल कलाम एक भारतीय एरोस्पेस वैज्ञानिक थे और अग्नि और पृथ्वी मिसाइलों के विकास और संचालन में अहम भूमिका निभाई थी। उन्होंने 1998 में भारत के पोखरण टेस्ट में एक बड़ा संगठनात्मक रोल अदा किया। यही कारण है कि उन्हें मिसाइल मैन के रूप में जाना जाता है। तो स्टूडेंट, हमारे यहाँ पे सारे क्वेश्चन ख़त्म होते हैं। यदि आपको अन्य सब्जेक्ट के वीडियो चाहिए तो आप मुझे कम, कमेंट करके बता सकते हैं। मैंने सभी कक्षा आठवीं के सभी विषयों के वीडियो बना दिए हैं। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक करना भी ना भूलें। Thank you for watching.